अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। मैं हूं मरियम और आप देख रहे हैं cook with Maryam official YouTube channel. आज मैं आपके साथ lahori fish fry की recipe शेयर करने वाली हूं, तो चलिए recipe की तरफ चलते हैं। पर उससे पहले ये लाल बटन दबाकर मेरे चैनल को subscribe कीजिए, घंटी बजा दीजिए ताकि तमाम न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें, वो भी बिल्कुल फ्री। जी तो बिस्मिल्लाह करते हैं। सबसे पहले मैंने एक बोल ले लिया है और इसमें जो है मैं इमली का पानी डालूंगी। गुठलियाँ वगैरह ये मैंने सॉरी निकाल कर अलग कर ली हैं और ये जो पानी है तकरीबन एक से डेढ़ कप है। ये पानी को बाउल में डाल देंगे और बाकी जो मसाला जात हैं वो हम इसी में ऐड करते जाएंगे। जी तो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो इसमें जा रहा है वो है सॉल्ट। सॉल्ट जो है वो आ, मैंने हाफ़ टेबल स्पून ऐड किया है और जो सी फूड होता है उसमें ऑलरेडी सॉल्ट मौजूद होता है, तो जो नमक है वो आपने कम ही इस्तेमाल करना है। इसके बाद मैं इसमें गरम मसाला डाल डाल रही हूँ, ये है तकरीबन टू टेबल स्पून। और इसके बाद मैं इसमें डालने जा रही हूँ अजवाइन, ये भी टू टेबल स्पून मैं ऐड करूँगी। इसी तरह बारी बारी सारे मसाले इसमें डालते जाएंगे। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ सुर्ख मिर्च, और सुर्ख मिर्च जो है वो मैंने सिर्फ एक टेबल स्पून ली है। और इसके बाद मैं चिली फ्लेक्स ऐड करूँगी। चिली फ्लेक्स मैंने टू टेबल स्पून ली है। अगर आपको ज़्यादा तीखा नहीं पसंद तो आप इससे कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब जो है इसमें डाल रही हूँ काली मिर्च पिसी हुई, ये भी मैं इसमें टू टेबल स्पून ऐड कर रही हूँ। और इसके बाद जो है आप नींबू का रस या सिरका, मैंने नींबू का रस लिया है, दो नींबू का रस, दरमियाने साइज़ के दो नींबू का रस मैंने निकाला है और वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है, जिससे हमारी जो उनसी फ़िश है बहुत ही जूसी बनेगी। ये है बेसन, बेसन एक कप तकरीबन लिया है और अब हमने बेसन डाल दिया है। इसके बाद हम सारे मसाले को मिक्स करेंगे। जी तो मसाले जात जो है वो मिक्स हो चुके हैं। अब हमने क्या करना है कि जो अपनी फ़िश है वो हम मैरिनेट करनी है और उसके लिए हमने जो फ़िश है उसको अच्छी तरह मसाले में इस तरह से डिप कर देना है। जी तो फ़िश को मैंने अच्छे से मसाला लगा कर रख दिया है। अब हम इसको कवर करके कम से कम तीन से चार घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। और जितना ज़्यादा मैरिनेट आप करेंगे, टाइम देंगे इसको, उतनी ही मज़े की और जो है जूसी फ़िश बनेगी। तो आपने जो है इसको अच्छे से तीन से चार घंटे मैरिनेट होने के लिए छोड़ देना है। और चलिए अब हम इसको मैरिनेट करने के लिए छोड़ देते हैं और तीन से चार घंटे के बाद हम फ़िश को फ्राई करेंगे।
जी तो तीन से चार घंटे हो चुके हैं और अब हमने फ़िश फ्राई करनी है। पैन में मैंने जो कुकिंग ऑयल है वो डाल लिया है और इसको फुल हमने गर्म कर लिया है। और एक बात का आपने ख़ास ख्याल रखना है, जब आप फ़िश को ऑयल में डालें तो जो ऑयल है वो अच्छी तरह गर्म हो। ये देखिए कितना ज़बरदस्त लग रहा है। एक और पीस मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। मछली आपने ख्याल रखना है कि बहुत ज़्यादा तंग ना हो, जो बर्तन है उसके लिहाज से आपने जो है मछली के पीस डालने हैं। मीडियम टू हाई फ्लेम पर अब आपने जो फ़िश है उसकी दोनों साइड्स को चार चार मिनट पकाना है। जी तो मैंने इसको पलट लिया है और कलर देखिए आप, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है। फ़िश हमारी ऑलमोस्ट डन हो चुकी है। दोनों साइड से जो है हमारी फ़िश वो तैयार है, ये आप देख सकते हैं। तो आपने ये रेसिपी घर में ज़रूर ट्राई करनी है और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मुझे उम्मीद है कि आपको रेसिपी बहुत पसंद आई होगी और पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। ये आप लोगों की तरफ से प्यार होता है, सपोर्ट होता है। जी तो इसी के साथ हमारी Lahori fish fry is ready. तो चलिए सर्व करते हैं इसको। चाट मसाला और नींबू के साथ इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगली रेसिपी तक मरियम को इजाज़त दीजिए। बहुत जल्द फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ। टिल then, अल्लाह हाफिज़।